बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे past perfect tense यानी फ़ेल माजी मुकम्मल। सही है। अच्छा, ये किन एक्शंस के लिए इस्तेमाल किया जाता है? वो एक्शंस जो माजी में हुए हैं, वो दो एक्शंस जो माजी में हुआ है, सही है, जो उनमें जो दो एक्शंस हुए हैं उनमें जो पहला होगा वो past perfect tense होगा और जो दूसरा होगा वो पास्ट इंडेफिनिट होगा। सही है। ये ऐसे केस बहुत से मुश्किल है कि ये क्या हो, एक तन्हा आ जाए, नहीं, इसके साथ पास्ट इंडेफिनिट भी आएगा। सही है। अगर आपने पास्ट इंडेफिनिट अभी तक नहीं सीखा है, आपको आप इसकी डिस्क्रिप्शन लिंक में उसको पास्ट इंडेफिनिट को भी सीख सकेंगे। सही है। अच्छा, दो एक्शन जैसे कि आप कहते हो मैं मैं आ, मैं खेल चुका था, मैं खेल चुका था कि वो या जब वो स्टेडियम में आया। सही, स्टेडियम में आया। सही है। यहाँ पे देखा जाए दो एक्शंस है, मैं खेल चुका था फर्स्ट, दूसरा कि जब वो स्टेडियम में आया, ये दूसरा एक्ट है, दूसरा काम है। सही है। जो फर्स्ट एक्ट होगा वो हमेशा आपका past perfect tense होगा, जो सेकंड होगा वो पास्ट इंडेफिनिट। सही है। जैसे कि आप एक और जुमला कह सकते हो, मैं खाना खा चुका था, खा चुका था जब वो आया। सही है, जब वो आया, मैं खाना खा चुका था, ये आपका फर्स्ट वर्क होगा जो पास्ट परफेक्ट का होगा। सही है। जो दूसरा आएगा इसके बाद वो पास्ट इंडेफिनिट का होगा। सही है। यानी कि ये क्या है, ये माजी के दो ऐसे काम को रिप्रेजेंट करता है, उनमें से जो पहला होगा वो पास्ट परफेक्ट होगा और जो सेकंड होगा वो पास्ट इंडेफिनिट का होगा। सही है। अच्छा, इसके बाद हम पढ़ेंगे भाई इसकी उर्दू की पहचान क्या है, उर्दू आइडेंटिटी क्या है। सही, उर्दू की, उर्दू में पहचान, उर्दू में पहचान, यानी कि जब भी past perfect tense के जुमले आएंगे उर्दू में तो हम उसे कैसे पहचानेंगे भाई past perfect tense के, यानी कि फ़ेल माजी मुकम्मल के। अगर किसी जुमले के आखिर में चुका था, चुका था, चुकी थी एंड चुके थे आए तो समझ लेना वो past perfect tense का है। सही है। जैसे कि यहाँ मैंने लिखा था मैं खाना खा चुका था, वो खेल चुका था, तो इससे आप समझ सकते हैं ये क्या है, past perfect tense है। सही है। इस तरह के आप और जुमले भी बना सकते हो। Got it. अच्छा, फिर आएंगे कि भाई इसके सिंपल सेंटेंस हम कैसे बना सकते हैं, इसके सिंपल सेंटेंस। सही है। जैसे कि आपको मालूम है जो सेंटेंसेस होते हैं वो चार किस्म में होते हैं। एक सिंपल होता है, एक होता है नेगेटिव, सही, एक होता है इंटरोगेटिव और एक होता है interrogative and negative. Interrogative and negative. Simple sentence क्या है? सिंपल सेंटेंस है ये यार वही जुमले होते हैं जो एक आम स्टेटमेंट होते हैं, जैसे कि मैं खेल चुका था, वो खा, वो पी चुका था, सही है, वो चाय पी चुका था, वो कमेंट कर चुका था, तो ये सारे क्या है, वो सारे सिंपल सेंटेंस, सही है। सबसे पहले हम जानेंगे भाई past perfect tense में सिंपल कैसे बनाते हैं। इसका सादा सा फार्मूला है, सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लगाना होगा, बाद में आपको क्या है हेल्पिंग वर्ब लगाना होगा, सही है। फिर आपको वी थ्री यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी होगी, सही है। फिर आपको क्या करना है, ऑब्जेक्ट लगाना होगा। अच्छा, आपके सब्जेक्ट क्या क्या है? वेरी इजी, आई हो, यू हो, वी हो, दे हो, ई हो, शी हो, सॉरी शी इट हो, या कोई सिंगुलर नाउन हो या प्लूरल नाउन हो, अली एंड अहमद, सही है। अच्छा, ये हुआ हमारा सब्जेक्ट। अच्छा, हमारे पास हेल्पिंग वर्ब क्या है? इसकी जो हेल्पिंग वर्ब है वो एक हेल्पिंग वर्ब है, वो है ऐड, सही है। हम यहाँ पे उसके बाद ऐड लगाएंगे। फिर थर्ड फॉर्म, ये फर्स्ट फॉर्म है, अब इसको मैंने थर्ड फॉर्म लगाया, सही है। फिर ऑब्जेक्ट क्रिकेट, गॉट इट। अच्छा, I had play I had played cricket, मैं क्रिकेट खेल चुका था, सही है। तो ये क्या हुए आपके सिंपल सेंटेंस। नेगेटिव क्या है? नेगेटिव आपको नेगेटिव इसके बनाने के लिए आपको और कुछ नहीं करना होगा, आपको सिर्फ हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाना है। जैसे कि we had not played cricket, हम क्रिकेट नहीं खेल चुके थे, सही है। ये आपका negative. You had not played cricket, she had not played cricket, E they had not played cricket, सही है। अच्छा, इसके सवालिया कैसे बनाते हैं? सवाल बनाने के लिए सबसे पहले आपको हेल्पिंग वर्ब लगाना होगा, बाद में सब्जेक्ट, बाद में वी थ्री यानी कि वर्ब की तीसरी में, बाद में ऑब्जेक्ट, फिर एक सवालिया निशान, सही है। जैसे कि पहले आपको ऐड आई प्लेड क्रिकेट, आखिर क्या मैं क्या मैं क्रिकेट खेल चुका था, सही। ये आपका क्या है, सवालिया है, यानी कि जिसमें आप एक सवाल पूछ रहे हो, इंटरोगेटिव इसको कहते हैं। अच्छा, सवालिया एंड मनफी, यानी कि वो जुमले जो आप अपने कंफर्मेशन के लिए इस्तेमाल कर रहे हो, वो सवालिया भी है, वो नेगेटिव भी है। आपको और कुछ करना नहीं होगा। जब आप सवालिया बना रहे होते तो उसके बाद सबसे पहले आपको हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर आपको सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाना। जैसे I had not played cricket, क्या मैं क्रिकेट नहीं खेल चुका था, सही है। बहुत ही इजी टेंस था। I hope you got it. If there any question comes in mind you can comment it. Thanks a lot.